साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मजामा केम छो, कैसा आहेस। आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर अपन चर्चा करेंगे प्रभु राम का नाम लेके। आप सबको जय श्री राम। साथियों, बेसिकली जो बात मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये एक सामान्य बात है, बट बहुत टेक्निकल है। साथियों, फ़र्ज़ कीजिए कि आप ऑफिस गए और आपका बॉस या आपका एम्प्लॉयर जो है आपसे झगड़ लिया, तो आपका क्या होगा? दिन खराब जाएगा। आप रास्ते में जा रहे हैं, किससे आपका एक्सीडेंट हो गया, तो क्या होगा? आपका दिन खराब जाएगा। बट ये जो इंस्टेंस है ये क्षणिक है, अभी झगड़ा हुआ, कल वापस से मोहब्बत हो जाएगी। पर ज़रा फ़र्ज़ कीजिए कि आप थके हारे घर पे जा रहे हैं और आते ही आपकी पत्नी आपको चाय परोसने के बजाय, आपको पानी परोसने के बजाय आपसे झगड़ा करने पर तैयार हो जाती है और आपको सुनाती है बीस बातें और आपके साथ जो है वो असॉल्ट करती है या आपके साथ जो है वो मारपीट करती है। क्या ऐसा कंडक्ट आप सह पाओगे? क्या होगा ऐसे कंडक्ट से? माहौल जो है आतंकित होगा और अल्टीमेटली आप परेशान हो जाओगे कि साले कहाँ फंस गया आके मैं, जैसे घर पहुँचा मेरी पत्नी मुझसे लड़ रही है। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर बात मान ली पत्नी की तो माँ गुस्सा, बात मान ली माँ की तो पत्नी गुस्सा, तो करें तो करें क्या? परेशान है आम आदमी, उसके पास कोई समाधान नहीं है, सिर्फ और सिर्फ वो पिस रहा है अपनी माँ और अपनी बीबी के बीच में। भाई एक तरफ घर वाले कहते हैं भाई तो अपना घर बसा ले और अल्टीमेटली तो शादी कर ले, अब घर बसा लिया, शादी भी कर ली, बहू भी ले आए और उसी बहू से फिर वो बैर भी करते हैं, तो ऐसे कैसे काम चलेगा? तो कुल मिला के आज के वीडियो के माध्यम से एक शिक्षा है लड़के के पेरेंट्स को भी कि भाई देखो, लड़कियां आजकल पढ़ लिख गई हैं, अब वो ज़माने गए कि जहां आपको लगता है कि लड़कियां अब आपकी सेवा करेगी या आपके साथ जो है अच्छा व्यवहार करेगी, या आप रात को थक गए हो तो बहू जो है पैर दबाएगी या सरसों का तेल लगाएगी, ये संभावनाएं आप ख़त्म कर दो लाइफ से। अगर चाहते हो आपके बेटे का घर बसा रहे तो आपके बेटे को टाइम से अलग कर दो, ये बहुत मोटी मोटी बात है। अगर आप नहीं करोगे तो अल्टीमेटली दुख जो है आपको ही पाना पड़ेगा। अगर आप इंसेप्शन से क्लियर नहीं हो तो बाद में जब आपको नुकसान होगा तब बहुत जो है दुख होगा और बहुत जो है मेंटल ट्रबल आपको वहाँ होने वाला है। साथियों, पर कई बार ऐसा होता है कि व्यवहार जो है बिल्कुल ठीक है लड़के के माता पिता का, पर उसके बावजूद भी लड़की चाहती है कि लड़का घर से अलग हो जाए, वो चाहते हैं कि ये मेरी बात माने, और अल्टीमेटली जब आप लड़की की बात नहीं मानती हो तो आपका हुक्का पानी बंद कर देती है। जैसे आप कहते हो भाई मेरा मूड बन रहा है, अरे नहीं तुमने तो मेरी बात नहीं मानी थी ना, अब तू भी तरस मर जाके, यही सुनने को मिलता है अक्सर। तो मेरा कहना यह है कि फिर वो लड़का उस मोह माया में फंस के अपने माता पिता से झगड़ा कर लेता है। कई बार ऐसा भी होता है कि उनको वृद्धाश्रम जो है छोड़ के रहता है। ऐसा मत करा करो भाई, जिन्होंने तुम्हें पैदा करा है, इतने साल निभाया है, हाँ ये मानता हूँ कि वो मेंटली प्रिपेयर नहीं थे एक ऐसी बहू के लिए जो घर में आतंक या तांडव जो है पैदा कर सकती है, बट ठीक है अब जो होना वो हो गया। बट आपकी पत्नी का व्यवहार कॉन्स्टेंटली खराब है, वो झगड़ा करती है, गाली गलौज करती है, बदतमीजी करती है, आपके पेरेंट्स से बदतमीजी करती है, तो ऐसी आतंकित महिला को घर में रखना खतरे से खाली नहीं। तो बेटर ये है कि हमें ऐसी महिला को घर से बाहर निकाल देना चाहिए अगर हम ये समझते हैं कि अब इसके साथ जीवन यापन करना मुश्किल है। भाई या तो इसी देखो कॉम्प्रोमाइज़ कर लो कि भाई आज्ञा ले लो पेरेंट्स से कि पापा जी मम्मी जी अब समय आ गया है, मुझे आपसे बिछड़ना होगा, अलग होना होगा, चले जाओ किराए के मकान पे, साथ में ले जाओ बीबी को। क्लियर है बात ये? या घर जावे बन जाओ, ऑप्शन आपके पास में। पर अगर चाहते हो कि भाई मैं स्थितियाँ परिस्थितियाँ किसी भी रूप में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता हूँ, तो फिर एक ही विकल्प है कि पत्नी को घर से बाहर निकालो और divorce जो है फाइल करो। अब जो ये माहौल क्रिएट करती है पत्नियाँ, खासकर mental cruelty का, physical cruelty का, लीगल cruelty का, तो इस स्थिति को कानूनन कहा जाता है क्रूडिटीज़। ठीक है, कॉमनली हम लोग कहते हैं cruelty, पर इसको एडवांस फॉर्म में हम क्रूडिटीज़ भी कहते हैं, C R U D I T I E S. Clear है, बात बराबर है, बट वो एक एडवांस फॉर्म में। अब कानून क्या कहता है cruelty को लेके? cruelty कैसी होनी चाहिए? Grave. It should not be instant, it should be grave. Instant means क्या कि अभी हो गई और ख़त्म हो गई, भाई झगड़ा हुआ पति पत्नी का, खत्म हो गया, तो कहीं cruelty हुई। क्लियर है? ग्रेव होनी चाहिए, पहला इसका एलिमेंट ये जिसको आप अपनी पिटिशन में जो है इंकॉर्पोरेट करोगे। It should be constant over a period of time. और तीसरा पैरामीटर ये कि इस तरह की क्रुएल्टीज कि जो आपका उस महिला के साथ जीवन जीना दुश्वार कर दे, अब किसी भी रूप में आपका उस महिला के साथ रहना संभव नहीं है, तब ये बनता है proper case of divorce on the basis of cruelty. But अभी प्रॉब्लम वही है कि करें क्या, क्योंकि जब भी डिस्प्यूट होगा पति पत्नी का, पत्नी नहीं आ रही है और आपका ईगो हर्ट हो गया, आप तुरंत पहुंचोगे वकील के पास में, वकील साहब ये हमारी पत्नी हमारी बात नहीं मानती है और अल्टीमेटली इसने हमारा जीवन दुश्वार कर रखा है, हमको divorce चाहिए, आप फटाफट divorce फाइल कीजिए, पैसे का टेंशन नहीं है, जल्दी कीजिए फाइल, हमको तो आज के आज ही रिजल्ट चाहिए। भाई जब इंडियन वर्ड्स पर आप चलते हो तो क्या लिखा आता है कि दुर्घटना से देरी भली। वो क्यों लिखते हैं? पागल थोड़े ना वो वो इसलिए लिखते हैं कि भाई अगर आप किसी लक्ष्य पर पहुंचना चाहते हो तो कांस्टेंट चलो, आप इजीली पहुंच जाओगे। अगर आप कांस्टेंट नहीं चलोगे तो अपना एक्सीडेंट करा बैठोगे, वही स्थिति वही फॉर्मूला आपके केस में आप लागू कर लो तो कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। जब भी ऐसा लगता है कि पत्नी नहीं आ रही है, अब तकलीफ हो रही है, अब cruelty जो है प्रॉपरली हम आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि नहीं इसका साथ रहना पॉसिबल नहीं है, तो वहाँ सबसे पहले आपको अपना होमवर्क करके चलना है वकील के पास में, जो हम करते नहीं है। आपको ब्रीफ रेडी करना है। बार बार मैं कह रहा हूँ, बगैर ब्रीफ के आप जाते हो, मुंह जमानी बातचीत करते हो, ना तो ध्यान रहता है उनको, ना ध्यान रहता है आपको, कुछ बातें रह जाती हैं, फिर वो बाद में ध्यान आती है, नुकसान जो है अल्टीमेटली आपका ही होता है। फर्स्ट इंस्टेंस पे वकील के पास जाने से पहले एक स्टोरी लिखो, सात से दस दिन उसमें लगते हैं, टाइम लो। और स्टोरी के लिए करना क्या है, जो आपके पेरेंट्स हैं उनको पकड़ा दो एक एक पन्ना, आपके जो भाई बहन हैं अगर साथ में रह रहे हैं उनको पकड़ा दो एक एक पन्ना, और एक पन्ना खुद लिखो और स्टोरी को पूरा देखो कि भाई सबका अपना अपना एक्सपीरियंस क्या है उस लड़की के साथ में, और जो कॉमन फैक्टर निकल के आ रहा है उसको तो लिखो बहुत डोमिनेटली, और जो फैक्टर इनकन्सिस्टेंस है या अलग अलग आ रहा है उस पर उनसे बातचीत करके उसको क्लेरिफाई करो और उसको ब्रीफ में जो है शामिल करो। कभी भी जो है मात नहीं खाओगे आप। इसके बाद cruelty को लेकर आपके पास एविडेंसेस क्या हैं उसकी लाइट में इकट्ठा कर लो।
और उसके बाद फिर आप कंसल्ट करो एडवोकेट से, वो काफ़ी ईजी रहेगा। Otherwise it will be the premature case to file a divorce on the basis of cruelty. Clear हो गया आपको? अब अगर mental cruelty है तो वो कैसे प्रूव करोगे आप? अगर cruelty physical है तो कैसे प्रूव करोगे आप? Cruelty लीगल है मीन्स क्या, उसने कोई झूठा केस फाइल कर दिया आपके ऊपर, तो वो कैसे प्रूव करोगे आप? तो हर चीज़ का evidence होता है, उसको हमको प्रॉपरली स्क्रूटनाइज करना होता है। क्लियर है? अब यहाँ हम छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे कि पत्नी जो है लगातार गाली गलौज कर रही है पति से और घर में सीसीटीवी फुटेजेस लगे हुए, रिकॉर्डिंग हो रही है, तो ये रिकॉर्डिंग अपने आप में ही पर्याप्त है उसके कंडक्ट को प्रूव करने के लिए। बट एक बात ध्यान रखिएगा कि जब आप इलेक्ट्रॉनिक evidence को प्रोड्यूस करते हैं तो वहाँ पर ऐसे एविडेंसेस का साइबर एग्जामिनेशन जरूरी है विद प्रॉपर ट्रांसक्रिप्शन। अगर ऐसा आप नहीं करेंगे, एक्सपर्ट evidence को आप रिकॉर्ड पर लेकर नहीं आएंगे, तो वहाँ पर नुकसान जो है आपको ही खाना पड़ेगा। तो हम जल्दबाजी करते हैं, मैंने आपको वही तो बोला, तो उसका नुकसान जो है हमें ही खाना पड़ता है। अब जब भी आप ये काम कर लेंगे, अब आप जाएंगे वकील के पास में, आपके पास पूरा केस लिखा हुआ है, अब आपका एडवोकेट क्या उस केस को पढ़ता जाएगा और evidence सामने है उसको देखता जाएगा। क्लियर है? और साथ ही साथ जब साइबर एक्सपर्ट की evidence भी आप रिकॉर्ड पे ले आएंगे तो उसका बेनिफिट क्या है कि जो evidence आपने रखी है जो कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में है, उसमें कोई भी डाउट जो है कोर्ट क्रिएट नहीं कर सकता है। और जब एक्सपर्ट एग्जामिन होगा और प्रॉपरली एविडेंसेस की स्थिति वो रिकॉर्ड पर रख पाएगा कि भाई इसमें कोई छेड़खानी नहीं है, इसमें जो है कोई भी मैनिपुलेशंस नहीं किए गए, कोई फैब्रिकेशंस नहीं किए गए, तो वहाँ पर जो कंसर्न evidence है उसकी जो विश्वसनीयता है वो बढ़ जाती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि ऐसी गलती अपने को नहीं करनी है। साथियों, लास्ट पार्ट जो है अपन डिस्कस करने जा रहे हैं इस कंटेंट का, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे इंस्टेंस की जहां पर cruelty को हम किस प्रकार आइडेंटिफाई कर सकते हैं। साथियों, it is not a very easy task to identify cruelty. देखो, झगड़े हर घर में, और कहते हैं ना भाई पति पत्नी के झगड़े में पड़ना चाहिए नहीं, ये साले आज झगड़ रहे हैं और झगड़ के रात को एक हो जाएंगे। अब ये क्यों कहाँ जाता है तो पता नहीं, बट एक तो रात में होते हैं, ये बात तो मुझे कंफर्म है। खैर जो भी समय समय की बात है। तो झगड़े जब पति पत्नी के बीच में है तो बेसिकली हस्बैंड जो है अवॉइड करना शुरू कर देगा पत्नी को, या पत्नी शुरू कर देगी अवॉइड करना पति को। तो बेसिकली जो cruelty का इंसेप्शन है वो है ब्रेकेज, कि इंटरकोर्स की पोजीशन जो है वहाँ पर कम हो रही है। दूसरी बात, घर का माहौल तनावपूर्ण है। तीसरी बात, जो वो चाहती है वो जिद जो है बहुत ही डेलिबरेट है, और ऐसी जिद जो परिवार तोड़कर रख देगी जो आप नहीं चाहते हो। तो ये इंस्टेंस जो है आपको दिमाग में रखना है। चौथी बात, आप समझा रहे हो समझा रहे हो पेरेंट्स को भी, पर वो समझने को तैयार नहीं है। वो लोग इस बात पे जोर दे रहे हैं कि नहीं भाई जो लड़की कहती है इसकी बात मानो। इसके अलावा उसकी माँ का इंटरफेरेंस है, और माँ भी चाहती है कि भाई जैसे मैंने राज किया अपने ससुराल में, ऐसे मेरी बेटियाँ राज करेगी अपने ससुराल में। और कहते भी है लड़की को विदा करते हुए कि रानी बेटी राज करेगी। भाई राज दो तरीके से होता है कि पति की तरक्की में हाथ बटाओ और रानी बन के रहो, और दूसरी बात है कि पति को तबाह कर दो, उसकी प्रॉपर्टी खा जाओ और उसके पैसों पर जो है रानी बन जाओ। इसको मैं कहता हूँ कि हराम की कमाई खाना। पर मोटी मोटी बात यह है कि जो शादी का इंस्टीट्यूशन है एक महान इंस्टीट्यूशन है। इसमें अपेक्षा क्या होती है कि स्त्री से कि वो घर में आए, घर की जिम्मेदारी संभाले और घर को जो है आगे बढ़ाए। बट जो मॉडर्न कल्चर है और जो स्थितियाँ परिस्थितियाँ हैं सोशल मीडिया पे, उसने घर को जो है बिगाड़ने में कोई कमी नहीं छोड़ी है। और जो लड़कियों की माँ की एडवाइस है वो तो काम कर रही है आग में घी का, क्लियर। और इसके अलावा जो लड़के के पेरेंट्स हैं या जो लड़के के मिलने वाले हैं वो चाहते हैं कि भाई लड़की सेवा करे, जो मैंने आपको बताया अभी, बट ये पॉसिबल नहीं है चीज़ें प्रैक्टिकल टाइम पे। तो इसलिए शादी करने से पहले हर चीज़ को आप आइडेंटिफाई कर लो कि भविष्य में क्या क्या स्थितियाँ आ सकती हैं। अगर आपने ऑर्थोडॉक्स पैटर्न में शादियाँ कर ली तो नियमित रूप से आपको ऐसे इंस्टेंस जो है देखने को मिलेंगे और निश्चित तौर पर घर जो है वहाँ बिगड़ेंगे। तो इसलिए अब समाज के साथ आपको पैटर्न को भी जो है चेंज करना होगा और अगर आप नहीं करोगे तो वहाँ पर इस तरह के दुख जो है आपको भोगने पड़ेंगे। तो कुल मिला के आज के कंटेंट में मैंने आपको समझाया कि भाई cruelty के केस को कैसे आइडेंटिफाई करना है, किस तरह से हमें केस को फाइल करना है और केसेस फाइल ना करना पड़े इसके लिए हमें क्या क्या स्ट्रेटेजी लेनी पड़ेगी और किस तरह से हमें अपडेट रहना पड़ेगा। अदरवाइज जो हो रहा है वो होता रहेगा। दिक्कतें जो हैं हर परिवार में हैं। अगर संभल जाओगे तो घर बच जाएगा, नहीं संभलोगे तो फिर आपको जो लीगल सर्विसेज हैं या लीगल इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ जाना पड़ेगा for vindication of your grievances. ठीक है जी, तो उम्मीद करता हूँ कि आज के टॉपिक ने आपको एनलाइटन किया, कंसेप्चुअली क्लियर किया। जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।